Hello friends, welcome back to Studykar. आज हम डिस्कस करने वाले हैं विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि यह दिवस क्यों मनाया जाता है और इसकी जरूरत क्यों है। पूरी दुनिया में 5 जून को हर साल विश्व पर्यावरण दिवस यानी World Environment Day मनाया जाता है। दोस्तों, ये दिन लोगों में पर्यावरण को लेकर जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। इस दिन लोग सोशल मीडिया पर पर्यावरण से जुड़े फैक्ट शेयर करते हैं ताकि लोग इसके बारे में जान सकें। तो आज हम भी पर्यावरण दिवस के बारे में बात करेंगे। इस दिन को 5 जून को ही क्यों मनाया जाता है या इसके फायदे क्या है, ये आने वाले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। साथियों, हम सबसे पहले बात करेंगे कि यह क्यों मनाया जाता है। साथियों, अगर आप भारत के किसी भी बड़े शहर में रहते हैं तो आप जानते होंगे कि यहाँ पर रह रहे लोग हर साल बढ़ते तापमान और प्रदूषण के बीच किस तरह जी रहे हैं। ये हाल सिर्फ दिल्ली या मुंबई जैसे शहरों का नहीं है दोस्तों, बल्कि पूरी दुनिया का है। आज तेजी से बढ़ता तापमान और प्रदूषण इंसानों के साथ साथ पृथ्वी पर रह रहे सभी जीवों के लिए बड़ा खतरा बन गया है। यही वजह है कि कई जीव जंतु विलुप्त हो रहे हैं। साथ ही लोग भी सांस से जुड़े कई तरह के रोगों से लेकर कई गंभीर बीमारियों की चपेट में आ रहे हैं। दोस्तों, यह सब सिर्फ पर्यावरण में बदलाव और उसके पहुंचते नुकसान की वजह से हो रहा है। हम खुद अपने पर्यावरण का ख्याल नहीं रख रहे हैं। यही वजह है कि धीरे धीरे हमारी जिंदगी मुश्किल होती जा रही है और इसलिए पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करना जरूरी है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि इस दिवस की यानी विश्व पर्यावरण दिवस की शुरुआत कब से हुई थी। साल था उन्नीस सौ बहत्तर और संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से वैश्विक स्तर पर पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और चिंता की वजह से विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की नींव रखी गई थी। दोस्तों, इसकी शुरुआत स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम से हुई थी। यहाँ दुनिया का पहला पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया गया था जिसमें 119 देश शामिल हुए थे। दोस्तों, पहले पर्यावरण दिवस पर भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने भारत की प्रकृति और पर्यावरण के प्रति चिंताओं को जाहिर किया था। इसी सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी की नींव रखी गई थी और हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाए जाने का संकल्प लिया गया था। साथियों, विश्व पर्यावरण दिवस का उद्देश्य दुनिया भर के नागरिकों को पर्यावरण के प्रदूषण और उसकी चिंताओं से अवगत कराना होता है, प्रकृति और पर्यावरण को लेकर जागरूक करना होता है। हर साल विश्व पर्यावरण दिवस के लिए एक थीम रखी जाती है और इस साल की थीम है पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। साथियों, पारिस्थितिक तंत्र की बहाली कई तरह से की जा सकती है, जैसे शहर, गांव को हरा भरा करना, पेड़ लगाना, जगह जगह बगीचों को बनाना, नदियों और समुद्र की सफाई करना। दोस्तों, पर्यावरण से ही हम हैं। हर किसी को पर्यावरण के लिए काम करना चाहिए। आखिर मानवता का अस्तित्व प्रकृति पर निर्भर करता है। प्रकृति को बचाने के लिए सिर्फ एक अकेला व्यक्ति काफी नहीं है दोस्तों, इसलिए हम सभी को साथ आना चाहिए और समय रहते एक स्वस्थ और सुरक्षित पर्यावरण के लिए काम करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको यह लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अपने पर्यावरण को सुरक्षित रखें। आप भी सुरक्षित रहें। जय हिंद।